हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका आपके अपने चैनल Home Tuition पे। दोस्तों बड़ी खुशखबरी आपके लिए लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, ITBP में constable head constable telecom branch के दो सौ उनतालीस पदों पर वैकेंसी निकली है। जी हाँ दोस्तों, दो सौ उनतालीस पदों पर कांस्टेबल हेड कांस्टेबल टेलीकॉम की वैकेंसी निकली है। दोस्तों इस भर्ती में क्या एज क्राइटेरिया रहेगा, Selection Process क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न, फिजिकल डिटेल सभी को विस्तार से यहाँ पे जानेंगे, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों हमारा मैथ और रीजनिंग का कंप्लीट बैच, जी हाँ दोस्तों कंप्लीट मैथ और रीजनिंग आपको मिलेगा। एकलव्य बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है। अगर आप में से कोई भी बच्चा, चाहे आप एसएससी सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं, जीडी की तैयारी कर रहे हैं, दिल्ली पुलिस, सीआईएसएफ, एसएसबी, बीएसएफ, ITBP, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, आपको कंप्लीट मैथ और कंप्लीट रीजनिंग यहाँ पे मिलेगा दोस्तों। ठीक है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारी ऐप को डाउनलोड करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों। मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी के साथ एचडी क्लास दोस्तों, live class, PDF, mock test, बढ़िया डाउट सेशन, बहुत सारी चीज़ें आपको इस बैच में मिलने वाली हैं। तो अगर आप में से कोई बच्चा ज्वाइन करना चाहता है तो अभी हमारी ऐप को डाउनलोड करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और आप बैच को परचेज कर सकते हैं। आइए सीधे नोटिफिकेशन पे जाते हैं। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, ITBP आप देख सकते हैं, ठीक है, ITBP का है। Recruitment of the head constable telecommunication and constable telecommunication, यानी टेलीकम्युनिकेशन के ब्रांच इसमें कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल। और दोस्तों ये जो पद है मेल फीमेल दोनों के लिए है, ठीक है। तो ये डाउट नहीं रहना चाहिए कि सर फे, फीमेल अप्लाई कर सकती है कि नहीं कर सकती, मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ठीक है। अच्छा, ग्रुप सी की ये पोस्ट है दोस्तों, ठीक है। अभी ये टेम्परेरी, बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं भैया, और बहुत सारे बच्चे तो बहस करने लग जाते हैं कि ये जॉब तो टेम्परेरी है, परमानेंट। कोई भी जॉब शुरू शुरू के दो साल के लिए प्रोबेशन पीरियड बोला जाता है उसको, दो साल के लिए ऐसा ही होती है, लेकिन ये परमानेंट ही है दोस्तों, ठीक है। तो इस प्रकार की कोई भी डाउट आपका नहीं रहना चाहिए, ठीक है। और ऑनलाइन फॉर्म आप ये भर सकते हैं दोस्तों। इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है तीस नवंबर दो हज़ार बाईस है। स्टार्ट हुए हैं दोस्तों एक नवंबर से, आप इसको तीस नवंबर तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है तीस नवंबर है, ठीक है। आइए वैकेंसी डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। ध्यान से आप इस वीडियो को देखिए, नोटिफिकेशन को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों, हेड कांस्टेबल के कुल मिलाकर एक सौ छब्बीस पद हैं, जबकि कांस्टेबल के दोस्तों एक सौ सड़सठ पद हैं। यहां पे आपको कैटेगरी वाइज मेल फीमेल दोनों दिया हुआ है। तो हेड कांस्टेबल मेल एक सौ सात, फीमेल दोस्तों उन्नीस पद हैं, जबकि कांस्टेबल एक सौ बयालीस और फीमेल दोस्तों पच्चीस पद हैं। बढ़िया मौका है, बढ़िया अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, ठीक है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि वैकेंसी में चेंज भी वगैरह किया जा सकता है, तो कोई नई बात नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एज क्राइटेरिया के बारे में। तो एज क्राइटेरिया आप खुद देख लीजिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। एज क्राइटेरिया से पहले यहाँ पे पे स्केल भी दिया हुआ भैया पच्चीस हजार पाँच सौ से इक्यासी हजार सौ रुपए, और अगर आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई करते हैं तो इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ रुपए आपको यहाँ पे सैलरी के रूप में यहाँ पे मिलेंगे दोस्तों। और ये एक बेसिक पे है, इसमें अलाउंस वगैरह जुड़ के यही सैलरी हेड कांस्टेबल की शुरुआत में अड़तीस से चालीस हजार के आसपास जाती है। वहीं कांस्टेबल टेलीकॉम की जो वैकेंसी है दोस्तों शुरुआती बाईस हजार से लेके पच्चीस हजार रहती है ऑन ड्यूटी ज्वाइनिंग दोस्तों। धीरे धीरे बढ़ती बढ़ती ये भी आपकी उनहत्तर हजार रुपए तक जा सकती है दोस्तों। और इसमें लिखा भी है दोस्तों कि भैया dearness allowance, ration money, special allowance है, यहाँ पे एच आर ई है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस है, लीव ट्रेवल कंसेशन है, बहुत सारी आपको यहाँ पे सुविधाएं मिलेंगी दोस्तों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एज क्राइटेरिया और एलिजिबिलिटी के बारे में। तो यहाँ पे दोनों ही बातें यहाँ पे बढ़िया तरीके से बताई हुई हैं। देखिए, अगर आप हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपकी जो उम्र है 18 से 25 साल होनी चाहिए। और ये जो एज है दोस्तों आपकी 30 नवंबर जो इस फॉर्म की लास्ट डेट है उस दिन काउंट होगी, यानी 30 नवंबर को जो आपकी उम्र है 18 से 25 साल होनी चाहिए जनरल कैटेगरी। और अगर आप हेड कांस्टेबल Telecommunication के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन या तो आप ट्वेल्थ पास हो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के साथ, मिनिमम 45% मार्क आपके होने चाहिए, या फिर अगर आप दसवीं पास है तो आपके पास दो साल का आईटीआई होना जरूरी है दोस्तों। जी हाँ, दो साल का आईटीआई टेलीकॉम सर्विस में या इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में होना चाहिए, या आप दसवीं पास हैं और with science PCM and with three year diploma in electronics communication, यानी आपने अगर पॉलिटेक्निकल कर रखी है दसवीं के बाद तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये तो है जी कॉन्स्टे-, हेड कांस्टेबल की। अब अगर कांस्टेबल की बात करें तो कांस्टेबल में भी दोस्तों सेम ही क्राइटेरिया है, ठीक है। इसमें बस आपसे दसवीं मांगी गई है, उसमें ट्वेल्थ बेस पे है, इसमें दसवीं बेस पे। अगर आप कांस्टेबल टेलीकॉम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उम्र आपकी 18 से 23 साल, जनरल कैटेगरी दोस्तों 18 से 23। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं पास होना जरूरी है और साथ में दोस्तों आपसे डिप्लोमा या सर्टिफिकेट मांगा जा सकता है आईटीआई इन एनी स्ट्रीम, ठीक है। अगर आप हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई करेंगे तो स्पेशल ब्रांच दी है दोस्तों इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन, लेकिन अगर आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो केवल आपके पास डिप्लोमा होना जरूरी है किसी भी स्ट्रीम से, ठीक है। और आपका दसवीं पास और उम्र 18 से 23 साल होनी चाहिए जनरल कैटेगरी दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा जो अदर कैटेगरी है उनको छूट यहाँ पे मिलेगी, इसमें कोई भी नई बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। अच्छा जी, <clears throat> एक्स सर्विसमैन के बारे में बताया गया है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों फिजिकल स्टैंडर्ड, ठीक है। फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम हाइट की बात करें दोस्तों, तो अगर आप जनरल कैटेगरी मेल हैं तो आपकी हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, फीमेल हैं तो एक सौ पचास सेंटीमीटर होनी चाहिए दोस्तों, और चेस्ट आपकी छिहत्तर से इक्यासी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों तो आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ये यहां पे दिया गया है दोस्तों एसटी के लिए, ठीक है। जनरल कैटेगरी का अगर कोई बच्चा इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो 170 सेंटीमीटर उसकी हाइट होनी चाहिए। फीमेल की भैया एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट भैया 80 से 85 होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है कि Selection Process क्या रहेगा दोस्तों, ठीक है, तो उसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा नोटिफिकेशन है। इससे पहले दोस्तों फिजिकल में आपसे क्या क्या करवाया जाएगा वो भी इसमें जान लेते हैं। नोटिफिकेशन थोड़ा सा गलत तरीके से अरेंज किया गया है, ठीक है। Selection Process है क्या है ये नहीं बताया गया है दोस्तों, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले दोस्तों फेज वन में आपका फिजिकल टेस्ट होगा। सबसे पहले फिजिकल लिया जाएगा दोस्तों। फिजिकल में क्या होगा दोस्तों, अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो 1600 मीटर की रनिंग आपको साढ़े सात मिनट में पूरी करनी पड़ेगी। 11 फीट लॉन्ग जंप है, साढ़े तीन फुट हाई जंप है दोस्तों। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो 800 मीटर की रनिंग आपको चार पैंतालीस यानी पौने पांच मिनट में पूरी करनी होगी। नौ feet high jump, sorry नौ फुट लॉन्ग जंप और तीन फुट आपका यहाँ पे हाई जंप रहेगा दोस्तों। और ये क्वालिफाइंग नेचर का, इसका कोई भी मार्क्स आपका नहीं जुड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया दोस्तों कि भैया सबसे सबसे Selection Process क्या रहेगा। तो Selection Process की अगर हम बात करें दोस्तों तो सबसे पहले आपका पीएसटी और पीईटी होगा, उसके बाद आपका पेपर लिया जाएगा यानी रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा और उसके बाद आपका मेडिकल होगा दोस्तों, ठीक है। तो यही यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको थोड़ा सा और देख लेते हैं विस्तार से भैया। ये देखिए दोस्तों, नंबर दो यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में बताया गया है, पीईटी के बारे में बता दिया है, उसके बाद पीएसटी आपका होगा और फिर आपका होगा दोस्तों रिटन एग्जामिनेशन। फेज वन में पीएसटी पीईटी, फेज टू में आपका रिटन एग्जाम। अब रिटन एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा इसको समझना जरूरी है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, यहां पे आप खुद देख लीजिए रिटन एग्जाम में क्या क्या पूछा जाएगा दोस्तों। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 ही नंबर के। आपसे सेक्शन पूछे जाएंगे दोस्तों पांच। सबसे पहले जनरल इंग्लिश या जनरल हिंदी 10 क्वेश्चन, ठीक है, दोनों के 10-10 क्वेश्चन आएंगे। फिर जनरल अवेयरनेस आपका 15 क्वेश्चन, रीजनिंग मैथ दोनों भैया रीजनिंग आएगा 15 का, मैथ आएगा 20 नंबर का। इसके अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री जो टेक्निकल सब्जेक्ट है उनके 20 और 10 क्रम से क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। पेपर आपका रहेगा भैया दो घंटे का, पेपर आपका दो घंटे का रहेगा। क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है आप यहां पे खुद देख लीजिए दोस्तों, ठीक है, ध्यान से देखते रहिए।
कांस्टेबल की बात करें तो दोस्तों पैटर्न आपका बिल्कुल समान है, लेकिन पेपर का लेवल थोड़ा बदल जाएगा। यहां पे मैथ के 30 क्वेश्चन, रीजनिंग के भैया यहां पे आपका पूछा जाएगा 20 क्वेश्चन, ठीक है, जीके आपसे पूछा जाएगा 20 क्वेश्चन, हिंदी इंग्लिश यहाँ पे 15-15 क्वेश्चन। यानी इसमें जो टेक्निकल पार्ट है फिजिक्स और केमिस्ट्री वो हटा दिया दोस्तों, बाकी नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे बढ़ा दिया है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे भैया नेगेटिव मार्किंग के बारे में कुछ बताया है क्या? इसमें कुछ भी नहीं बताया है दोस्तों। टाइम इसमें भी 2 घंटे आपको मिलेंगे, ठीक है। अच्छा जी, फेज थ्री में दोस्तों मेरिट लिस्ट आपकी बना दी जाएगी, ठीक है। फेज थ्री में आपका मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। चलिए, फिर इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसके बाद आपका डिटेल मेडिकल, रिव्यू मेडिकल होगा और उसके बाद आपका भैया स्किल टेस्ट इसमें नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दे दिए गए हैं। तो ये आपका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है दोस्तों ITBP constable head constable telecom branch का। दो सौ उनतालीस पद है, बढ़िया मौका है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और दोस्तों मैथ रीजनिंग को बढ़िया तरीके से तैयार करना चाहते हैं तो आप हमारे एकलव्य बैच को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। एकलव्य बैच को ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कंप्लीट मैथ रीजनिंग आपको मिलेगा, live class, PDF note, mock test, expert faculty आपके सामने मैं खड़ा हूं दोस्तों। मैथ और रीजनिंग बिल्कुल बेसिक से आपको पढ़ाएंगे। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी हमारी ऐप को डाउनलोड करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद।